पहले कई स्टार किद्स ने लोगों की नज़रों में आने के लिए सोशल मीडिया का सहारा लिया ट्विटर, इंस्टर्राम, फेस्बुक के जरीए कई स्टार किद्स ने अपनी फान फॉलोविंग डेब्यो करने से पहले ही बना ली थी और कुछ ने उसके बाद सोशल मीडिया पर आक्टिफ होना शुरू किया लेकिन वही सेफ लिखान चाहते हैं कि उनका बेटा इबराहिम अलिखान सब की नज़रों से दूर रहे यानि सेफ इबराहिम को सोशल मीडिया से दूर रखना चाहते हैं आपको बताते हैं कि इब्राहिम का इंस्टेग्राम पर अकाउंट भी है लेकिन वो इस पर ज्यादा एक्टिव नहीं रहते लेकिन हाली में TikTok के थूँ नोने लोगों की नजरों में आने की कोशिश की थी और TikTok के थूँ वो अपने फैन से कनेक भी हो रहे थे लेकिन तभी TikTok बैन हो गया हाला कि जब पूरा बॉलिवोड इसम में सोशल मेडिया पर है तो आकिर सेफ क्यों चाते हैं कि उनके बेटे इब्राहिम इससे दूर रहे तो इसकी बज़़ सेफ ने क्या बताई आप भी सुनी मुंबाई मिरर से बात करते हुए सेफ ने कहा लाइक रितिक रोशन, he should just explode on the screen यानि जिस तरह से रितिक रोशन को लोगों ने पहली बार बिग स्क्रीन पर ही देखा था ठीक वैसे ही सेफ अपने बेटे को स्क्रीन पर देखना चाते हैं यानि डेब्यू से पहले इब्राहिम सोशल मीडिया इसले थे आग देए ताकि उन्हें देखने के लिए लोगों में कुरियोसिटी रहे और जब इब्राहिम को लोग सीधा स्क्रीन पर देखें तो इसका सा लोगों पर काफी जोड़दार हो हाला कि इस बात में कुई शक नहीं कि इब्राहिम को ये गुड लुक्स अपने पापा से विरासत में मिले हैं हाला कि जब उनका डेब्यू होगा तो लोग उने सेफ से कंपेर तो जरूर करेंगे और इस पर सेफ क्या सूचते हैं आप भी सुनिए यानि सेफ का कहना साफ है कि इब्राहिम उनसे तुलना से बच तो नहीं पाएंगे लेकिन वो अपनी अलग परसनालिटी बना रहे हैं इसलिए बहतर होगा कि अब इब्राहिम कम से कम लोगों को दिखाई दे और अब शायद यही बजा है कि दिवाली के बाद से इब्राहिम सोचल मीडिया पर ज़्यादा अक्टिव नजर नहीं आए यानि आब इब्राहिम फुल स्विंग से अपने डेब्यू की तायारी में जुट गए हैं अब देखते हैं कि फैंस कब उन्हें पिक स्क्रीन पर देख पाएंगे